स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ का संस्कृत आप लोग को objective question कराने जा रहा हूँ। अगर आप यूट्यूब पर सर्च करते हैं क्लास टेन का संस्कृत तो आपको को इसका objective question नहीं मिलता है, इसका वीडियो बहुत ही कम मिलता है। इसीलिए हम क्लास टेन का संस्कृत चैप्टर वाइज स्टार्ट करने जा रहा हूँ और सभी चैप्टर का ऑब्जेक्टिव करवा दूंगा। आप लोग इस चैनल के साथ बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर एक से। पहला चैप्टर आपका है मंगलम। इसमें जो मंगलम जो है पार्ट, इसी का objective question कराएंगे और इसमें एक होमवर्क क्वेश्चन आपको देंगे और आप उसको होमवर्क क्वेश्चन को बताना है कमेंट बॉक्स में। चलिए एक नंबर क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। एक नंबर क्वेश्चन क्या है? मंगलम पाठ। मंगलम पाठ कहाँ से लिया गया है? यानी मंगलम जो आपका पाठ है वह कहाँ से लिया गया है, कहाँ से संकलित है? चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आपका उपनिषद से। तो मंगलम पाठ जो है ऑप्शन नंबर डी उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन नंबर टू को देखते हैं। मंगलम पाठ में कितने मंत्र हैं? इसका आंसर क्या होगा आप लोग जल्दी से बताइए। मंगलम पाठ में आपका पांच मंत्र है। क्या है? पांच, यानी option number A right answer. चलिए आगे की क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन तीन नंबर है कि मंगलम, मंगलम हो गया पर सॉरी गलत लिखा गया। मंगलम को, मंगलम पाठ को कैसे मंत्र संकलित है? यानी मंगलम पाठ में जो मंत्र है वह कैसा मंत्र है, पदात्मक है कि गद्यात्मक? तो इसका आंसर होगा पदात्मक होगा। क्या होगा? पदात्मक मंत्र संकलित है। मंगलम पाठ में सभी प्रश्न, सभी मंत्र जो है पदात्मक रूप में है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या है। मंगलम पाठ में किसके सिद्धांत का वर्णन किया गया है? मंगलम पाठ में किसके सिद्धांत का वर्णन किया गया है? तो मंगलम पाठ में दर्शन शास्त्र के सिद्धांत का वर्णन किया गया है, यानी option number C right answer. अगला क्वेश्चन पांच नंबर देखते हैं। अणु से भी सूक्ष्म क्या है? अगर आप इस चैप्टर को पढ़ लिए हैं तो आप objective question का सही आंसर करके देखिए कि आपको कितना क्वेश्चन सही हो रहा है और कितना गलत हो रहा है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं और अपने तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए फाइव, अणु से भी सूक्ष्म क्या है? अणु से भी सूक्ष्म जो है आपका आत्मा है। क्या होगा? आत्मा। Option number A right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छः देखिए, महान से भी महान क्या है? महान से भी महान क्या है? तो महान से महान आत्मा है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात है, विजय कैसे प्राप्त होती है? विजय जो है किससे प्राप्त होती है, कैसे प्राप्त होती है? तो विजय जो हमेशा सत्य से प्राप्त होती है, यानी option number A right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ देखिए, किसकी विजय नहीं होती है? विजय किसकी, मतलब किसकी विजय होती है, यानी जीत होती है, किसकी जीत होती है? यानी जीत का मतलब क्या हुआ? विजय। तो विजय जो होती है हमेशा सत्य की ही होती है, ठीक है। तो option number A right answer. अगला क्वेश्चन नौ नंबर देखिए, परमात्मा, परमात्मा कहाँ रहते हैं? और परमात्मा आपका कहाँ रहता है? तो परमात्मा जो है सभी जगह रहता है, ठीक है, सभी जगह यानी सर्वत्र, यानी ऑप्शन नंबर देखिए ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगले क्वेश्चन में देखिए, अगले क्वेश्चन है, हिरण्मय पात्र से किसका मुख ढका हुआ है? हिरण्मय पात्र से किसका मुख ढका हुआ है? तो हिरण्मय जो पात्र है आपका सत्य का मुख ढका हुआ है, ठीक है। इसीलिए हम लोग ईश्वर से, भगवान से विनती करते हैं कि हे भगवान आप हिरण्मय पात्र को हटा दीजिए ताकि सत्य की जीत हो, सत्य के ही बारे में हम लोग जान सकें। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, ग्यारह नंबर क्वेश्चन आपका उपनिषद के कितने प्रकार है? तो उपनिषद के कुल 108 प्रकार है, ठीक है। उपनिषद का क्या होगा? 108, ऑप्शन नंबर सी देखिए, option number C, option number D, option number D right answer. चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह आपका है कि उपनिषद किसका अंतिम भाग है? तो उपनिषद किसका अंतिम भाग है? तो वैदिक साहित्य का, क्या होगा? वैदिक साहित्य का अंतिम भाग है। देखिए ऑप्शन नंबर आपको मिल जाएगा ऑप्शन नंबर बी में, ठीक है। उपनिषद किसका अंतिम भाग है? तो वैदिक साहित्य का अंतिम भाग है। आप लोग इसी तरह वीडियो में बने रहिए। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन देखिए तेरह, यह संसार किसके द्वारा अनुशासित है? यह संसार किसके द्वारा अनुशासित है? तो यह जो पूरी हमारी संसार है वह परमात्मा के द्वारा अनुशासित है। क्या होगा? परमात्मा के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए देखिए, ऑप्शन नंबर ए परमात्मा के द्वारा अनुशासित है यह संसार। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि किस पुरुष को मृत्यु आ जाने की जानकारी हो जाती है? किस पुरुष को मृत्यु आ जाने की जानकारी हो जाती है? तो साधक। साधक मतलब क्या होता है? विद्वान। साधक मतलब विद्वान लोग। विद्वान को क्या होता है? यानी साधक को मृत्यु आ जाने की जानकारी हो जाती है। ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर, अपने नाम और रूप को छोड़कर कौन समुद्र में मिल जाती है? अपने नाम और रूप को छोड़कर कौन मिल जाती है समुद्र में? तो इसका ऑप्शन देख लीजिए और आंसर कीजिए आप लोग, ठीक है। समुद्र, शरीर, भक्त, नदी। चलिए आप लोग भी आंसर कर दीजिएगा, हम इसका आंसर बताते हैं नदी। नदी जो है अपने नाम और रूप छोड़कर समुद्र में मिल जाती है, जैसे कि गंगा। जैसे गंगा, कोई भी इसका उदाहरण सब नदी होगा। गंगा जब बहती है तो हम लोग कहते हैं गंगा बह रही है, लेकिन जब वह समुद्र में मिल जाती है तो उसका नाम नहीं रहता है कि गंगा का पानी है, ठीक है, वह समुद्र में विलीन हो जाती है। इसीलिए चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, वेद कितने प्रकार के हैं? तो वेद आपका चार प्रकार का है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद और सामवेद। सत्रह नंबर, वेद रूपी शास्त्र क्या होता है? तो वेद रूपी शास्त्र आपका होता है नित्य होता है, नित्य नित्य, वेद रूपी शास्त्र नित्य होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठारह, प्राणी के हृदय रूपी गुफा में क्या है? तो प्राणी के हृदय रूपी गुफा में हमेशा रहती है आत्मा रहती है। आत्मा जो है अणु से भी सूक्ष्म है और महान से महान है, और यह आत्मा जो है प्राणी के हृदय रूपी गुफा में होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। उन्नीस नंबर, देवलोक का मार्ग किस से खुलता है? तो देवलोक के मार्ग किससे खुलता है? तो देवलोक का मार्ग जो है सत्य से खुलता है। अगर आप सत्य, सत्य के तरफ आपका ध्यान है और सत्य के मार्ग पर चलते हैं तो आप हमेशा देवलोक के मार्ग पर जाइएगा, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए होगा राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर बीस, नदियां किसे छोड़कर समुद्र में मिल जाती है? तो नदियां देखिए नाम और रूप यानी दोनों, तो ऑप्शन नंबर सी होगा दोनों, ठीक है। नदियां नाम और रूप छोड़कर, नाम और रूप आप लोग को पहले ही बता दिया, नदियां नाम और रूप छोड़कर समुद्र में मिल जाती है, ठीक है, विलीन हो जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस देख लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपका क्या है? किसकी विजय नहीं होती है? तो किसकी विजय नहीं होती है? आप लोग पढ़े कि किसकी विजय होती है, तो सत्य की विजय होती है। लेकिन आप लोग देख रहे हैं क्वेश्चन उसमें है कि किसकी विजय नहीं होती है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, और सत्य की विजय कभी भी नहीं होती है, ठीक है, और सत्य विजय नहीं होती है, जबकि सत्य की हमेशा विजय होती है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखिए, कठोपनिषद में किसका वर्णन है? तो कठोपनिषद में आत्मा का वर्णन है, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। कठोपनिषद में ही बताया गया है कि आत्मा सूक्ष्म में सूक्ष्म है और महान से भी महान है, ठीक है, और यह प्राणी के हृदय रूपी गुफा में रहती है, तो कठोपनिषद में आत्मा का वर्णन है। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर देखिए, मुंडकोपनिषद में किसके बारे में वर्णन है? तो मुंडकोपनिषद में जो है आपका सत्य के बारे में वर्णन है। किसके बारे में? सत्य के बारे में। सत्य क्या है सभी के बारे में, मतलब सत्य के बारे में ये मुंडकोपनिषद में वर्णन है, ऑप्शन नंबर सी। देखिए क्वेश्चन नंबर चौबीस, और ये आपका होमवर्क प्रश्न रहेगा, आप लोग इसका उत्तर जो है आंसर वीडियो के कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को हम बता देते हैं और आप लोग आंसर दीजिएगा इसको कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन, देखिए क्वेश्चन है कि जो पुरुष परमात्मा को जान लेता है वह देश को पार कर जाता है, वह देश को पार कर जाता है। मृत्यु, सत्य, असत्य या इनमें से कोई नहीं। आप लोग का इंतजार करेंगे, वेट करेंगे, देखते हैं किसका सबसे पहले आंसर आता है। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस यहीं पर रहने देते हैं और आगे के चैप्टर का वीडियो मैं लगातार बनाता रहूँगा। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।
लोग से एक विनती है कि अगर आप क्लास नाइन या टेन किसी भी चैप्टर का टॉपिक वाइज पढ़ना चाहते हैं, हम आपको जो है पढ़ाते हैं डिटेल में। अगर आप उसका टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, मेन मेन टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, तो एक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उस चैनल का नाम है सोनू एडू पॉइंट। क्या है? Sonu edu point, Sonu edu point. आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यह मेरा ही सेकेंड चैनल है, आप लोग को घबराने की कोई बात नहीं है, ठीक है। मेरा सेकंड चैनल है सोनू एडू पॉइंट, आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए और सपोर्ट कर दीजिए इस चैनल को, ठीक है। इस पर आपको टॉपिक वाइज मिल जाएगा, आप लोग वीडियो को भी शेयर कर दीजिएगा इस चैनल का। चलिए इसी तरह से हम लोग मिलते हैं आगे की वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।